So hey guys, welcome back to another video and today I am going to talk about quick shifter, auto bleeper, down shifter these terms which are in racing or sports bike segment which is used in motor gp and other here you hear a good sound sound it's like this, the car and the gear shifting sound it's very good, how do you love it? these are the two words that you all know quick shifter, auto bleeper, down shifter because of this sound that you hear and it's fun so we start with the sound, the terms, the terms, how do you work and why it's very important there and that you can make a lot of life, a lot of life so that's why, let's see this video until the end you have one knowledge that you will get, one thing that you will understand and I will also explain the work that you can do let's start with quick shifter big shifter is the one who is the first as a quick shifter, you can do next you can ум sophism, then quick shifter give up shaped get plan if you will changeặng father the guys the child please I होती है अब यहां पर क्विक शिफ्टर अगर आपकी बाइक में तो आपको क्या करना रहेगा रेस दो इधर चल रही है सेटेंड गएर थर्ड गएर फोर्ड गया सेफ गयर सीफ गयर शीज गयर अलब रहे भी नहीं है आपको और कंटिनिसली गेर आप शिफ्ट आप करते जाओ आपकी रेस चलती रहेगी आप मतलब बिल्गुल भी एक सेकंड का भी आपको लाग नहीं आए यह चीजें जो है आपको रीस में काम में आएगे आपको कोई बुमपर टुमपर ट्रैफिक में पांच- उसकी स्पीड पे तो काम में आनी है एक चीज और आप लोगों को स्टाइडिंग में क्लियर कर दूँ यह तो क्विक शिफ्टर है बिसिकली 3500 रपीम 4000 रपीम से लेकर अगर आपकी सपोस्ट करो बाइक का रेड लाइनिंग हो रही है 13000 14000 रपीम पे तो 11-12000 रपीम तक ज चाहले तक आप इसको यूज करेंगे तो ज्याद अच्छा है रेड लाइन पर भी यूज कर सकते हैं ऐसी बात नहीं है कोई दिक्तत नहीं है पर थोड़े से वियर इंटियर जो है होने के चांसे बढ़ जाते है एक बार आप थोड़ा सा इस तरम से यूज तुरू हो चाहिए तो यह पर्टिकुलर सेंसर होता है जिसको अब बाहर से अपने बाइक में इंस्ट्रॉल कर सकते हैं जो कि आपको कुछ शिफ्टिंग अप्शिफ्टिंग करने में जो है यूसफुल रहेगा काम आएगा अगर आप इसी प्रो लेवल की ड्राइविंग जो है वो क सब्सक्राइब कर सकते हैं यह संसर बेसिकली करता क्या है अगर आपको पता है तो ज्याद अच्छे से समझ में आएगा मैं आपको एक्स बार एक्सप्लें कर देता हूं सबसे बहले बैटरी से पावर आती है सीडिया यूनिट में है कैपेसिटर डिसचार्ज इनिशन तो इसलिए अब आपको पास में जो बैटरी से पावर आई है उसको वह पावर अवर्ट करके जो है फ्लग में देता है जांग में वहाँ पर थाउजन तॉफ वार्ट का जो है इंगनीट होता है और वह जिसी यह इंगनीशन होता है जो भी टॉम्स आप यूज चाहों उसी से यह बंदिंग से पावर मिलती है वीकल आगे बढ़ता है अगर आपको यह बिद्ट में समझना है नीचे कमेंट करो कुछ आपको समझना है कुछ ऐसा टॉपिक जो कि आपको रिक्वार्मेंट है या उस टॉपिक से जो है बहुत सारे लोगों की हैल्प हो सकती है तो आप मु जो जसी आप अप्षिफ्ट करते हैं उतने टाइम के लिए रूक देता है तो जो इनजने वह वह क्लॉट से अनलोड हो जाता है इंड आपका जो क्लॉट्चलेश अप्षिफ्ट है वह पॉसिबल हो जाती है पैटिंक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि यह quickshifter जो है वो कैसे काम करता है और किस टाइप से इसकी working जो है वो complete होती है तो जैसे ही आपने महाँ पर जो gear lever होता है उसको upshift करने के लिए हलका सा भी प्रेस करा sensor active हो जाता है और जो यह पूरा system महाँ पर अंदर काम कर रा automation system उसको रोक देता है और आप upshift कर पाते हैं तो यही working है अब quickshifter की अब आप बोल रहोंगे के downshift में भी काम करते हैं तो यह नहीं आटो ब्लेपिंग महाँ पर चाहिए and downsh grief रों महा पर आपको चाहिए और यह जो दो तं है यहां पर इसके लिए आपको जो है agora कि आप न लगा सकते हैं इसके लिए आपको चाहिए तक्नालजी अब अब राइट बाइवायर टेक्मिलोजी अगर आपको समझ नहीं है तो इसकी वीडियों में बहुत पहले बना चुका था आई बटन पर आ रही होगी आप जाके देख लीजी राइट बाइवायर अगर आपको समझ नहीं है तो कि वो टम जो है वो कैसे काम करती है और ये जो नॉर्मल राइट बाइवायर एक्वहली ग्याइस ऐसे अब अभी एक्षलडेट करते हैं तो एक जो OLLता है और राइट बाइवायर में सेंसे होलता है जो पल्स में होँसे बाइपर जाती है और एंजीन पर जित फेक्ड़ांवें काम आती है इसमें थोड़ा सा लाग होता है इसका ये एक मिलब कॉंस भी है और बाकी पूरी डीटेल आप लोग जो है उस वीडियो में समझ जाएंगे बाकी मैंने शॉर्ट में इसमें बता दिया जिन लोगों को आगे नहीं देखना है तो वह बात होती है तो अब शिफ्ट अब इसमें अगर सपोस्ट करो कि आपके पसमें वही राइट बैवायर नहीं है जैसे कि पुरानी वाली जाडएक्स शिक्सार उसके दर नहीं आता था यह बहुत सारी बाइक्स है ऐसे पर्टिकुलर अगर जैसे नॉर्मल अपनी कार्विटर वाली पाइक उनमें नहीं आ आख मोटोजी भी रिस आप लोग देखना पसंद करने तो आप लोगों ने देखा होगा पहले की बात है अभी की तो बात मिल्ब शाल दुसाल पहले जो राइडर की होता था वह क्या ख़रता था बार बार जैसे वह ऑल जो है भी खरता था एक्सलेड को जब वह चीजंघ वही चीज़े हैं कि यहां पर यह चीजे आपनी परफोमेंस को और अच्छे से इन्हांस कर बाता है तो यह सबी चीजे जो है ट्रांसमेशन को विक ली अपशिफ्ट एंड डाउन शिफ्ट करने में हैल पर दीदाइब यह नॉर्मल बाइक के लिए नहीं है और नहीं उनमें लोग पुछेंगे कि उनमें क्या अगर रेविंग उनको पताएगी हां कितना रेव होना चाहिए और वह करते हैं तो वह कर तो सकते हैं बट एक्चुली जो तीत होते हैं गेरबॉक्स के एंजिन के वह बहुत जादा तरीके से अच्छी तरीके से श्रिंक जो है किये होते ह और महां पर अगर आप यह सभी करते हैं तो क्लेश प्रेट जो है वो बर्न होने के हंड्रीड परसेंट चांस होते हैं तो ऐसा करो ही मत और अगर करना है तो हाड़ वक करो एंड एक मस्त वाली सुपर बाइक लोग जिनमें यह सभी चीज़ आती है और एंजोई को अपनी करता हूं और अगर आप लोग इंस्टाग्राम पर जाइन है तो बहुत सारी अपडेट्स मेंस कर रहे हैं जो डेली हमाबर में इंस्टोरी पर आप लोग शाय करता हूं लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मल जाएगा जाकर जोई हो जाएगे एंड अगर कोई और आपके ओपर वीडियो आप चाते हैं तो नीचे कमेंट कर दो इंस्टाग्राम पर मैसेज कर दो फेस्बुक पर मैसेज कर दो जैसा भी जहां पर जो आपको अच्छा लगे तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक लिए बाबाए हमना है जेन हाँ फ्रेंस ट्राइव से प्रेंस